नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का संस्कृति आईएएस यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। आप सभी ये बात जानते हैं कि UPSC सिविल सर्विस एग्जामिनेशन 2024 के लिए आयोग के द्वारा नोटिफिकेशन इशू कर दिया गया है। फॉर्म भरने की प्रक्रिया भी शुरू हो गई है। आप सभी लोग जल्द से जल्द फॉर्म भर दीजिए। ये बात मैंने ऑलरेडी एक डिटेल्ड नोटिफिकेशन वीडियो में बताई है और आप लोग को फॉर्म भरते समय किन किन बातों का ध्यान रखना है ये बात भी मैंने वहाँ पर पूरी तरह से डिस्कस की है। लेकिन उस सब के बावजूद ज़रूरी है, आप लोग के बहुत सारे प्रश्न होते हैं तो हम उनको अलग अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे। हाँ, अगर आप चाहते हैं कि किसी एक विशेष विषय के ऊपर वीडियो बनाया जाए तो आप उस नोटिफिकेशन वाले वीडियो में कमेंट कर सकते हैं, वह वीडियो जल्द से जल्द आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी और चीज़ें जितनी भी बेहतर हो सकती है आपके लिए की जाएगी। इसी के साथ ही एक कॉमन चीज़ हम सभी लोग देखते हैं कि जब कभी भी जितने लोगों ने एग्जाम अटेम्प्ट किया है अब तक, जो पहली बार दे रहे हैं उन्होंने एक चीज़ फील नहीं की होगी, लेकिन जो लोग अटेम्प्ट कर चुके हैं उन्होंने एक खास चीज़ नोटिस की होगी अपने एग्जामिनेशन हॉल में कि बहुत बार या तो वह खुद गलती कर देते हैं OMR sheet भरते हुए, या फिर क्लास में कई बार यह चीज़ देखी जाती है कि जो हमारे साथ में और लोग बैठे होते हैं वह लोग गलतियां कर देते हैं और उस दौरान फिर वह वहाँ डिमांड करते हैं कि आप हमें वाइटनर अवेलेबल करवा दीजिए या ब्लेड से इसको स्क्रैच कर दें, हमने गलत मार्क कर दिया। तो बहुत सारी गलतियां करते हैं हम लोग OMR sheet भरते हुए। इस बात को ध्यान में रखते हुए ना अब आयोग ने भी इसके ऊपर एक एक्शन लिया है। दरअसल क्या हुआ करता था कि चीज़ें देखी गई, बहुत ज़्यादा गलतियां हो रही हैं और ये बहुत कॉमन चीज़ है, लोग गलतियां कर रहे हैं। इसके पीछे का देखो कई रीज़न हो सकते हैं। पहली बार बहुत लोग ऐसे भी होते हैं जो फर्स्ट अटेम्प्ट कर रहे हैं एग्जाम को, गलती कर देते हैं। दूसरी बात यह है कि नर्वस होते हैं, बहुत बड़ी परीक्षा है अपने आप में, तो नर्वसनेस की वजह से भी हम ऐसी गलतियां कर देते हैं। या फिर एग्जाम का प्रेशर होता है तो हम सोचते हैं कि जल्दी जल्दी OMR भर लेते हैं। ऐसा कुछ नहीं करना है, आपको पूरा समय मिलता है, एंट्री आप टाइम से कीजिए, OMR मिल जाएगा, पूरा समय लगा के भरिए, क्योंकि साढ़े नौ बजे ही आपकी रिंग होगी और उसके बाद ही आप एग्जाम शुरू कर सकते हैं। तो इससे पहले का इतना समय है, इत्मीनान से आप OMR पे लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन गलतियां बहुत हो रही। आयोग ने ये चीज़ नोटिस की कि सभी लोग कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा अच्छा रेशो है इसको लेकर के, तो हम एक काम करते हैं कि सभी लोगों को ना पहले इसके बारे में अवेयर कर देते हैं कि आप अगर एग्ज़ाम अटेम्प्ट करने आ रहे हैं तो एग्ज़ाम सेंटर के अंदर, एग्ज़ाम हॉल के अंदर जब आपको OMR दी जा रही है तो कौन-कौन सी मिस्टेक आपको नहीं करनी है, किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना है, ये सब बात आयोग के द्वारा खुद ही बताई जा रही है। देखिए, इस प्रकार की एक OMR sheet होती है। जितने लोगों ने अटेम्प्ट किया हुआ है पहले उनको पता होगा कि हाँ OMR ऐसी होती है। जो लोग पहली बार जाएंगे उनके लिए यह अच्छा है कि आप चीज़ों को पहले से ही समझ लें, ताकि जो गलतियां बाकी लोग ने की वह आप लोग ना करें और आप वाइटनर की डिमांड ना करें एग्जामिनेशन हॉल में। ठीक, अब यहाँ पर देखिए कुछ ऑप्शन होते हैं। ये जो ऊपर वाला एरिया है यह आपको भरना होता है एडमिट कार्ड के थ्रू। नीचे आपके क्वेश्चन पेपर के आंसर हैं, आपको जो जो आंसर ठीक लगते हैं आपको मार्क यहाँ पर करते चले जाना है। अब दिक्कतें जो होती है ना वह ऊपर वाले में ही होती है, बहुत सारे लोग यहीं पे गड़बड़ करना शुरू करते हैं। ठीक, जैसे कि क्या है, सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पर होता है सेंटर का, आपका केंद्र क्या है आपको वो लिखना होता है। तो लोग क्या करते हैं, वो सोचते हैं कि नीचे का स्पेस बहुत ज्यादा है, सामने का स्पेस कम है। अब एक काम करते हैं, हम ना नीचे ही लिख देते हैं। शुरुआत सब लोग ऐसे ही करते हैं।
अब हम लोग UPSC एग्जाम देने जा रहे हैं, सिविल सर्विस परीक्षा, तो हम सोचते हैं कि हम बहुत समझदार हैं, हमें लगता है कि हम जो चीज़ कर रहे हैं ठीक कर रहे हैं, और हम ना चीज़ों को ना खुद ही अपने आप ही आंसर कर लेते हैं। जैसे कि सेंटर के सामने का स्पेस कम है तो एक काम करते हैं कि नीचे वाला जो एरिया खाली है यहाँ पर लिख देते हैं। जैसे किसी का सेंटर हुआ जीरो एट दिल्ली, जीरो एट दिल्ली होता है दिल्ली वालों का, तो क्या करते हैं नीचे लिख देंगे जीरो एट दिल्ली लिख दिया। बाद में जब क्लास के अंदर जो टीचर वगैरह होते हैं उस स्कूल के, वह चेक करते हैं तो बाद में वह बताते हैं कि आपने गलती कर दी, आपको यहाँ नहीं लिखना था, सामने का जो स्पेस है यहीं पर ही लिखना होता है, यह आयोग की गाइडलाइन होती है। अब बाद में क्या होता है तो आप वहाँ पे कटिंग करते हैं, ओवर राइटिंग करते हैं या फिर दोबारा भी लिखते हैं, बट इससे क्या होता है कि आपकी जो OMR sheet होती है वो खराब हो जाती है, अच्छी नहीं दिखती। तो ये बात ध्यान रखना है कि आप जो भी चीज़ें लिख रहे हैं, जितना भी ऑप्शन का आपको मार्क करना है, ये सब कुछ आपको ऊपर ही ऊपर मार्क करना है, क्योंकि नीचे वाला जो एरिया है ये सिर्फ सर्कल के कलर करने के लिए है, इसके अलावा और यहाँ पर कोई काम नहीं करना होता जनरली। तो सेंटर के सामने जो आयोग की गाइडलाइन है वह कहती है कि आपको यहाँ पर दिल्ली लिख देना है। सब्जेक्ट जो है उसके बाद में आपको यहाँ पर लिखना होगा जर्नल स्टडीज वन, और अगर आप सीसेट में बैठेंगे तो यहाँ पर लिखना होगा जर्नल स्टडीज टू, सीसेट नहीं लिखना है, क्योंकि जब आपको एडमिट कार्ड दिया जाएगा, एडमिट कार्ड में यही मेंशन होता है कि सब्जेक्ट क्या है, तो सब्जेक्ट के सामने वहां पर मेंशन किया होता है जर्नल स्टडीज वन और जर्नल स्टडीज टू, जो हमारा सीसेट वाला होता है टू। यहां पर आपको लिख देना है जर्नल स्टडीज टू। चलिए, तो इस प्रकार से जो जो चीजें हैं आपको ऊपर ऊपर मेंशन कर देनी है। इसके अलावा बुकलेट सीरीज होगी, ए बी सी डी चार होती हैं, जो भी आपको मिला है आपको पहले वह ऊपर मार्क कर देना है, उसके बाद नीचे आपको उसका कलर जो भी रहेगा ए बी सी डी, उसका सर्कल आपको यहाँ पे ब्लैक कलर कर देना है। इसके अलावा सब्जेक्ट का जो कोड रहेगा आपको ऑलरेडी एडमिट कार्ड पे मेंशन मिलेगा, तो यहाँ पर ऊपर मेंशन कीजिएगा, नीचे कलर कर दीजिएगा, और आपका रोल नंबर तरीके से ऊपर लिखना है और तरीके से ही सर्कल करने होते हैं, एक लाइन में एक ही सर्कल को कलर करना होता है, पता है, पर फिर भी हम गलतियां करते हैं। अब यह तो बात हो गई कि OMR किस प्रकार की दिखती है, कैसी कैसी होती है। इसके अलावा कुछ लोग और समझदार होते हैं, यहाँ लिखा होता है ऊपर अटेंडेंस नंबर। यह अटेंडेंस नंबर जो होता है आपका जो सेंटर है ना उसकी जिम्मेदारी होती है कि वह भरे। कुछ लोग क्या करते हैं कि आपस में काउंट कर लेते हैं कि हाँ जी मैं सातवें संख्या पे बैठा हुआ हूँ, मैं आठवीं संख्या पे हूँ, मैं दसवीं संख्या पे हूँ, लिख देते हैं। ये भी नहीं करना है। तो अगर कहीं पे कुछ डाउट है ना आप पूछ लीजिए, बेझिझक पूछिए। वर्ष भर में एक बार ही परीक्षा आयोजित होती है, क्यों गड़बड़ करनी है, क्यों हड़बड़ी दिखानी है, कोई जरूरत इन सब चीजों की है नहीं। अब आप सोच रहे होंगे कि सर आप मजाक कर रहे हो, ऐसा तो कुछ होता ही नहीं है। अब हम इतने बुद्धू भी नहीं है कि हम सालों से सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं और हम एग्जाम सेंटर में जाकर के, एग्जाम हॉल में बैठ करके ऐसी छोटी छोटी गलतियां करेंगे। सर आप बेवकूफ समझ रहे हैं हमको। अब मैं दिखाता हूं आपको कि एक्चुअल में लोग गलतियां करते कैसे हैं। जिन लोगों ने अटेम्प्ट किया है एग्जाम, उनको पता होगा कि हाँ ऐसी गलतियां होती हैं। मेरे सामने खुद हुआ है, बहुत लोगों ने व्हाइटनर मांगा है, व्हाइटनर दे दीजिए या ब्लैक करना है वह दे दीजिए। अब गलतियां क्या क्या होती है मैं दिखाता हूं आपको, क्योंकि आयोग ने खुद दिखाया है कि कैसी कैसी गलतियां लोग कर आते हैं वहां बैठ करके। देखिए, अब क्या होती है स्थिति बहुत बार कि आपको मिल गई है बुकलेट सीरीज ए, ए बी सी डी बता चुका हूं कि चार बुकलेट सीरीज होंगी। अब आपने ऊपर लिखा ए, नीचे सर्कल आपको ए ही करना है, यही सही मेथड है। लेकिन जल्दबाजी में देखो टैलेंटेड लोग क्या करते हैं, ऊपर लिख देते हैं ए और नीचे ए की जगह किसी और को कलर कर देते हैं। यहां पर थोड़ा सा कम रहती है संभावना। ऐसा क्यों होता है, हम लोग ना कई बार कहते हैं कुछ ना कुछ सोच रहे होते हैं, हमारे दिमाग में ना पेपर चल रहा होता है। अब मल्टीपल थॉट्स हैं हमारे दिमाग में, हम एग्जाम का भी सोच रहे हैं, क्वेश्चन कैसे कैसे अटेम्प्ट करने हैं, दिमाग प्लानिंग भी कर रहा है कितनी देर में कितने कितने क्वेश्चन निपटा दें, कौन कौन से क्वेश्चन पहले देखने हैं, जो मेरी पकड़ है, मेरा फेवरेट सब्जेक्ट हिस्ट्री है तो पहले मैं हिस्ट्री देखूंगा, मेरा फेवरेट पॉलिटी है मैं पहले पॉलिटी देखूंगा। ये सब चीज़ें ब्रेन में चल रही होती है। और उसी चक्कर में हम लोग क्या करते हैं कि हमें जो सीरीज मिली होती है हम देख सोचते तो हैं कि ठीक है एक ए मिली है, ए मिली, ए मिली, वो सोचते सोचते ए सी में कन्वर्ट हो जाता है, हम लोग सी मार्क कर देते हैं, सोचते सोचते डी में कन्वर्ट हो जाता है और डी मार्क कर देते हैं। इसलिए देख करके इत्मीनान से कीजिएगा, इस चीज़ को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। ये बात रही बुकलेट सीरीज का जो मार्क करना है उसको गलत मार्क कर देने की, गलत सर्कल कर देने की। इसके अलावा और क्या क्या गलतियां होती हैं, कई बार लोग छोड़ ही आते हैं, सोचते हैं कि बाद में भर लेंगे। बाद में भरने की वजह से क्या होता है कि बाद में जिस समय आपकी शीट पहुंच जाती है आयोग के पास में, जब उसको मशीन में लगाया जाता है स्कैन करने के लिए और चेक करने के लिए, तो नहीं पकड़ता, क्योंकि यहाँ पर बुकलेट सीरीज नहीं मेंशन होती। आयोग को नहीं पता, वह नहीं जानता कि आपको कौन सी सीरीज मिली थी कौन सी नहीं मिली थी, क्योंकि मान लीजिए कि आपके आगे चार लोग एब्सेंट हैं, ठीक, उसके अलावा क्या है कि मान लीजिए आपके आगे तीन लोग एब्सेंट हैं, आपसे आगे वाला जो था उसको भी डी मिला था, आपको भी डी मिल गया, दो कॉपी डी डी वाली आई है। अब आयोग को तो पता ही नहीं है कि बीच में कितने एब्सेंट थे, क्या दिक्कतें थी, किस किस का क्या क्या रोल नंबर था, नहीं पता चीजें। तो इस वजह से जरूरी है कि आप पहले ये ऊपर वाला जो सेक्शन है इसको इत्मीनान से भर लें, यहाँ पर कोई दिक्कत ना करें, कोई जल्दबाजी ना करें, और कितनी ही देर लग जाएगी इसको भरने में। इसके अलावा और क्या गलतियां होती हैं, हम लोग जल्दी जल्दी के अंदर ना चीज़ों को गलत कर देते हैं। जैसे कि यहाँ पर क्या दिखा रहा है कि जीरो थ्री है, तो जीरो और थ्री वाला सर्कल ही करना है। आपने जहां पर जो अंक लिखा होता है उस वाले रो में नीचे आपको वही जो अंक है उसको ही डार्क करना होता है। अब यहां पर लिखा हुआ है जीरो टू, आप कर दें जीरो थ्री या कुछ और मार्क कर दें, गड़बड़ हो जाएगी। ये तो हुआ कि अलग अलग लाइंस में आप लोगों ने कुछ गड़बड़ कर दी है, कुछ गलतियां कर दी हैं या गलत सर्कल को ब्लैक कर दिया है। इसके अलावा कुछ लोग यह टैलेंट दिखाते हैं कि एक ही रॉ के अंदर ना कई कई सर्कल को ब्लैक कर देते हैं, यह भी एक खास टैलेंट होता है। जबकि हर बात जानते हैं, हम लोग को पता है कि अगर ऊपर लिखा हुआ है आठ तो उस रॉ के अंदर सिर्फ आठ ही कलर होगा, बाकी सब हमें वैसे ही छोड़ने होंगे। अगर अगले जो रॉ है उसके अंदर एक लिखा हुआ है तो वहां पर हमें एक को ही कलर करना है, बाकी सब छोड़ने होंगे। जनरली यही चीजें होती हैं। लेकिन जल्दबाजी में क्या होता है कि हम लोग कभी कभी ऊपर देखते हैं नीचे मार्क कर देते हैं, ऊपर देखते हैं नीचे मार्क कर देते हैं। एक लाइन में दो सर्कल कलर कर दिए, तीन सर्कल कलर कर दिए। तो इस प्रकार की गलतियां जो होंगी ना, आपका जब OMR चेक होने जाएगा तो उस दौरान मशीन इसको नहीं पकड़ेगी और उसके बाद आपके पेपर का इवैल्यूएशन नहीं हो पाएगा और आप ऐसे ही डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। मान लेते हैं कि आपका जो पेपर था बहुत अच्छा हुआ था, आपके आंसर भी बहुत अच्छे रहे, आपने 120, 130 अंक जो है वह प्राप्त कर लिए, इतने में क्वालिफाई कर जाते हैं प्री UPSC के पैटर्न में। अगर आप 50% प्लस हैं, 55% प्लस है, तो बहुत अधिक चांस है कि आप प्री क्वालिफाई कर रहे हैं। अभी तक का पैटर्न यही कहता है, अभी तक की जो कट ऑफ बनती है वह भी इसके आधार पर ही बनती है। इतना आप अंक ले भी आए, लेकिन फायदा क्या है? नीचे तो ठीक है लेकिन ऊपर ही गड़बड़ हो गई है, और ऊपर की गड़बड़ की वजह से चीजें आपकी आगे फाइनलाइज नहीं हो पाई, आप यहीं से ही डिस्क्वालीफाई हो गए। अब आयोग इतना खाली नहीं है कि चीजों को क्लियर करेगा, बाद में बातचीत करेगा, नहीं, या फिर वह खुद बैठ करके सर्कल कर दे, नहीं, कुछ नहीं होता, चीजें इस प्रकार से दिक्कत दे जाती है बाद में। तो एग्जाम हॉल के अंदर ये गलती नहीं करनी है। इसके अलावा एक खास चीज और, कई बार क्या होता है कि हम लोग जल्दी पेपर कंप्लीट कर लेते हैं, या बीच बीच में होता है कि हम कुछ सोच रहे हैं कि हाँ अलाउद्दीन खिलजी ने यह किया था, नहीं किया था, संविधान में ये था या नहीं था, कोशिका से जुड़ा हुआ यह कथन सही है या नहीं, हम सोच रहे होते हैं। सोचते सोचते क्या होता है कि हमारे अंदर ना, हर एक व्यक्ति के अंदर एक क्रिएटिव व्यक्ति छुपा होता है, सबको आर्ट पसंद होती है। अब हम उस आर्ट को कहाँ निकाल देते हैं? OMR sheet के ऊपर ही। जबकि OMR sheet का जो ये एरिया होता है कॉर्नर वाला, यहाँ पर प्रॉपर लिखा होता है कि इस एरिया में कुछ भी ना लिखें, कुछ भी अंकित ना करें, ये मेंशन है। लेकिन हम चीजों पे ध्यान नहीं देते, और जब हम सोचते हैं हमारे अंदर का क्रिएटिव इंसान जागता है, हम यहीं पे ही डिजाइन बनाना शुरू कर देते हैं। अब देखिए ना क्या क्या हो रखा है, यहाँ पे जो बॉक्स है किसी ने क्या कर रखा है कि ऐसे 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 लाइन बना रखी है, या हम सर्कल के साथ साथ एक और सर्कल बनाते रहते हैं, सर्कल सर्कल और कलर करते रहते हैं, या कुछ और डिजाइन हम लोग बनाने बैठ जाते हैं। तो इस प्रकार से नहीं करना है, मार्किंग नहीं करनी है, जो भी प्रोहिबिटेड एरिया है उस एरिया को छोड़ ही देना है, इस चीज का भी आपने ध्यान रखना है एग्जाम हॉल में। इसके अतिरिक्त अगर आप कभी भी कोई भी सर्कल को कलर कर रहे हैं तो अधूरा कलर नहीं करना है, पॉइंट नहीं करना है, मार्क नहीं करना है, सर्कल को पूरी तरह से पूरा कलर करना है, पूरा समय दे करके उस पर मार्क नहीं करना, डॉट नहीं करना, टिक नहीं लगाना, इस तरह से चीजों को नहीं करना है। सर्कल पूरा कलर होना चाहिए। कई बार इस प्रकार की गलतियां भी होती हैं तो दिक्कत देती हैं बाद में। ये सारी बात हो गई OMR sheet की। अब देखिए जिस समय आप लोग एग्जाम अटेम्प्ट करने जाएंगे तो OMR sheet के साथ में एक अटेंडेंस शीट भी मिलेगी आपको। ये जो अटेंडेंस शीट होती है बहुत खास होती है, क्योंकि अटेंडेंस का जो वेरिफिकेशन होता है वह इसके थ्रू ही होता है और दोनों को मिला करके ही साथ साथ चेक किया जाता है। ये चीजें होती हैं। एक तरफ आपकी अटेंडेंस अलग चढ़ती है कि हाँ आप अपीयर हुए थे या नहीं हुए थे एग्जाम में, वहीं दूसरी तरफ आपकी OMR चेक हो रही होती है। तो अब यहाँ पर क्या होता है कि बहुत सारे लोग ना अटेंडेंस शीट में भी गड़बड़ी कर देते हैं। क्यों? इसके पीछे का भी रीजन है। आप बैठे हुए हैं डेस्क पे, आप पेपर कर रहे हैं जल्दी जल्दी, क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, आपको पता है कि समय कम है, UPSC एग्जाम में प्रेशर में है, स्टेटमेंट पढ़ रहे हैं, मार्क कर रहे हैं, स्टेटमेंट पढ़ रहे हैं, मार्क कर रहे हैं। इतने में इन्विजिलेटर साहब आ गए, उन्होंने कहा कि जी अटेंडेंस शीट भर दीजिए। अब आप दबाव में हैं परीक्षा के, आप क्या करेंगे कि मैं जल्दी जल्दी भर देता हूं ताकि जल्दी जल्दी भरूंगा तो समय बच जाएगा, फिर मैं दोबारा से परीक्षा पे ध्यान दे पाऊंगा। और जल्दी जल्दी में हम कर देते हैं बहुत सारे जादू जो हमें नहीं करने चाहिए, हमारे साथ ही चीज़ें गलत हो जाती हैं। अब बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे मन मन में कि सर ये क्या बात हुई, हम एग्जाम दे रहे हैं, इतना बड़ी परीक्षा है हमारे लिए, हम लोग इतने दिन से इंतजार कर रहे हैं और बीच में आकर डिस्टर्ब करते हैं।
देखो ये पैटर्न है, ये चल रहा है, इसमें हम लोग छेड़छाड़ नहीं कर सकते, हम आयोग से नहीं कह सकते, लेकिन खुद को संभालना जरूरी है यहाँ पे, ये खास बात है। अब यहाँ पर देखिए अलग अलग चीजें हैं, आपको किन किन चीजों का ध्यान रखना है समझ लीजिए। यहाँ पर आपका नाम लिखा होता है, यहाँ आपका रोल नंबर लिखा होता है, यहाँ पर मार्क किया जाता है कि आप प्रेजेंट हैं या एब्सेंट हैं। एब्सेंट होंगे तो ए कलर किया जाएगा, प्रेजेंट रहेंगे तो पी कलर किया जाएगा। इसके बगल में यहाँ पर एक बुकलेट सीरीज का ऑप्शन भी है कि बुकलेट सीरीज कौन सी मिली है तो आपको कलर करना होगा। इसके नीचे की ये जो दो बॉक्स रहते हैं ना, ये बहुत खास होते हैं। ऊपर वाला होता है प्रश्न पत्र का कि आपको जो क्वेश्चन पेपर मिला है उसका सीरियल नंबर क्या है, आप यहाँ पर मार्क करें। वहीं आपको जो OMR sheet मिली होती है उसको लिखते हैं ये उत्तर पुस्तिका, उसमें आपको क्या सीरियल नंबर मिला है आपको वह यहाँ मार्क करना है, और सिर्फ मार्क नहीं करना, उसके कलर भी करने हैं। यहाँ पर नीचे पूरी प्रॉपर रो दी हुई है, जो जो अंक ऊपर रहेगा उसको आपको नीचे कलर भी करना होगा। जल्दबाजी करेंगे तो गड़बड़ हो सकती है, पूरी संभावना है। दिखाऊंगा कैसी कैसी गड़बड़ लोग कर देते हैं अभी आगे। इसके अलावा यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है अपने साइन करने का। आपकी यहाँ पर फोटो लगी होती है, ये वेरिफिकेशन के लिए होता है। आप लोग को क्या करना होता है, हर एक चीज़ का ध्यान देना होता है कि हाँ क्या क्या चीज़ें हैं, कैसी कैसी हैं, और आपको फिर अपने साइन देखने होते हैं, अपनी फोटो देखनी होती है, वेरीफाई करना होता है कि आपका ही वह स्थान है या नहीं है। उसके बाद ही अंत में साइन और बाकी चीज़ें भरनी होती है। मेरे साथ में एक इंसिडेंट हुआ एक बार। इंसिडेंट ये हुआ कि मैंने अपना चेक किया कि रूम नंबर क्या है, मैं रूम नंबर में पहुंच गया। जो वहां पर थे टीचर, उन्होंने मुझे सीट अलॉट कर दी। मेरे रोल नंबर के लास्ट में था 533, अब मेरा था डबल फाइव डबल थ्री, मुझे सीट दे दी। अब वहां पर क्या हुआ कि जब मेरे पास अटेंडेंस आई लगने के लिए, मेरे को अटेंडेंस मार्क करनी थी, तो मैंने एक चीज़ नोटिस की कि जिस सीट पे मैं बैठा हुआ हूँ वो सीट मेरी है ही नहीं। एक गड़बड़ ये रही। अब पेपर शुरू हो गया था, 10 मिनट करीब बीत चुके थे। मैंने ध्यान दिया तो मुझे पता लगा कि मेरा जो रोल नंबर था वह था डबल फाइव डबल थ्री और जिस सीट पे बैठा था वह थी थ्री फाइव थ्री थ्री। और कॉन्फिडेंस इतना अधिक तगड़ा था उस जगह पर कि उस व्यक्ति का नाम भी कुणाल था, और वह मुझसे कह रहे हैं कि कुणाल देखिए ना, आपका ही तो है, आपका नाम कुणाल है, सीट भी यही है, रोल नंबर में भी लास्ट में यही लिखा हुआ है। मैंने कहा वो सब ठीक है, लेकिन फोटो मेरी नहीं है, मैं खुद को तो पहचानता हूँ ना। फिर बाद में और लोग आए, उन्होंने चेक किया तो पता लगा कि जिस रो में मैं बैठा था मुझे उससे जस्ट अगली रो में ही बैठना था, वहाँ पे थर्ड सीट जो थी वह थी मेरी, तो मेरी सीट चेंज हुई उसके बाद में। तो इस प्रकार की स्थितियाँ होती है, तो ज़रूरी है कि आप चीज़ों को वेरीफाई करें, उसके बाद ही हर एक चीज़ आगे बढ़े, वरना दिक्कत हो सकती है। ये बहुत अधिक सावधानी वाले कार्य हैं जो आपको समझने होते हैं, और हम इस प्रकार से देखते हैं कि बहुत गलतियाँ होती हैं। जैसे कि एक थे खुशी पांडे, दिखा रखा है इन्होंने एग्जाम्पल। अब यहाँ पर क्या हुआ कि इनको अपने साइन यहाँ करने थे, हर एक चीज़ फिलअप करनी थी। फिलअप करने के बाद में क्या हुआ कि यहाँ पे साइन करने थे। इन्होंने क्या किया कि यहाँ भरने की जगह यहाँ भर दी, डिटेल्स यहाँ चढ़ा दी, और डिटेल्स यहाँ चढ़ाने के बाद में साइन भी अपने यहाँ कर दिए। आपको स्थान दूसरा मिला था, आपने किसी और की जगह पे साइन कर दिए। अगर मान लीजिए कि यह इंसान प्रेजेंट हुआ, मतलब आपने अपना नुकसान तो किया किया, अपने लिए तो आपने आगे की चीज रास्ते जो थे वह बंद कर लिए, दिक्कतें खड़ी हो जाएंगी आपके लिए, लेकिन जो दूसरा व्यक्ति था जो वहां पे एग्जाम अटेम्प्ट कर रहा था उसकी तो गलती थी भी नहीं। आपने क्या किया कि अपने जो भी डिटेल्स थी यहाँ पर भर दी, खुद भी डिस्क्वालीफाई हो गए, साथ में इन भाई साहब को भी डिस्क्वालीफाई करवा दी। कितनी बड़ी दिक्कत है। दिक्कतें होती हैं, इसी वजह से आयोग आगे आया है और चीज़ों को क्लियर कर रहा है। ठीक इसी प्रकार की ही मिस्टेक यहाँ पर हुई है। साहब का नाम था वरुण बिहारे, साइन यहाँ करने थे, डिटेल्स यहाँ भरनी थी, कहाँ भर दिए हैं इन्होंने, दूसरे व्यक्ति की जगह पे। यह भी एक और गड़बड़ है। तो इस प्रकार से जब आप OMR भरेंगे तो OMR भरते समय हर एक चीज एडमिट कार्ड को देखते हुए ही भरिएगा, जल्दबाजी नहीं करिएगा। जब अटेंडेंस शीट आपके पास में आएगी तो अटेंडेंस शीट फिल करते हुए आप पहले अपना फोटो वेरीफाई जरूर कर लीजिएगा, नाम और रोल नंबर वेरीफाई कर लीजिएगा, उसके बाद बाकी चीज़ों के लिए आगे बढ़िएगा, ध्यान से करिएगा। हम चाहते हैं कि आपके साथ ऐसी गड़बड़ी परीक्षा में ना हो, इसीलिए आपके लिए वीडियो बनाया गया, हर एक चीज़ आपके साथ डिस्कस की गई है। उम्मीद करता हूं कि यह सभी चीज़ आपको क्लियर हो गई होंगी। अगर उसके बावजूद कोई डाउट है, कमेंट सेक्शन अवेलेबल है आपके लिए, आप बेझिझक बातों को लिख सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, आपको हर एक बात का जवाब मिल जाएगा। वहीं दूसरी बात यह भी है कि अब आप लोगों ने वीडियो देख लिया, आप ऐसी गलतियां नहीं करेंगे ये मुझे उम्मीद है, लेकिन आपके बाकी साथी जो हैं वह भी ऐसी गलती ना करें। ज़रूरी है कि आप उनके साथ में वीडियो शेयर कर दें और वीडियो को लाइक के बिना नहीं जाए अगर सभी चीज़ें अच्छी लगी है तो। ऐसी ही वीडियो आपके लिए और लाई जाएंगी, चीज़ों को डिस्कस किया जाएगा। तब तक के लिए मुझे विदा दीजिए। Thank you so much.